इस वीडियो में बात करेंगे जीटो के jto coin के प्राइस मूवमेंट के बारे में, एंट्री लेवल्स, अपडेटेड लेवल्स और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे। करंटली कॉइन 1.94 पर ट्रेड कर रहा है। एक अच्छे डाउन ट्रेंड, एक अच्छे डिप के अंदर अभी भी हमें इस कॉइन की प्राइस देखने को मिल रही है, जहां पर एक बहुत अच्छे अपॉर्चुनिटी निकल के आ रही है। जो भी इस कॉइन में एंट्री देख रहे हैं, प्रीवियसली एंट्री मिस की है, क्विक प्रॉफिट मिस किया है और एक अच्छे कॉइन में इन्वेस्ट करके शॉर्ट टर्म लॉन्ग टर्म में प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं, क्विक प्रॉफिट जनरेट करना चाहते हैं, उनके लिए बात करेंगे कौन सा आपके लिए बेस्ट एंट्री पॉइंट्स रहेंगे और आने वाले दिनों में इस कॉइन के टारगेट्स क्या रहेंगे, as a trader long term और शॉर्ट टर्म के पर्सपेक्टिव से किन एरियाज पर नजरें बना रख सकते हैं और जिन्होंने प्रीवियस रैली में इस कॉइन को ऊपर वाले किसी लेवल पर बाय कर लिया है उनका कब तक रिकवर होगा, सारी चीज़ों के बारे में बात करेंगे इस वीडियो में। उससे पहले जो नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, उनके लिए हमने प्रीमियम सर्विस स्टार्ट की है ताकि वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जा सके, crypto queries, updated level, signal share किए जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा के लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में और हमारे टेलीग्राम चैनल की लिंक भी आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। 1.94 पर अब ये कॉइन ट्रेड कर रहा है। बीटीसी के मूवमेंट के साथ में थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन इसकी प्राइस में भी देखने को मिल रही है, जहां पर अभी इस कॉइन ने टू यूएसडी वाला लेवल सुबह के टाइम में ट्राई किया और कल भी इसने टू यूएसडी वाला लेवल ट्राई किया था, लेकिन बीच में थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन भी देखने को मिल रही है, जहां पर 1.9 वाला लेवल ट्राई किया, लेकिन अभी रिसेंटली इस कॉइन ने 1.70 तक का लो फिफ्थ सिक्स्थ ऑफ फरवरी को बनाया था, जहां पर मैंने आपको प्रीवियस वीडियो में जो कुछ लाइंस ड्रॉ की थी, कुछ लेवल्स जो बताए थे, उनको इस कॉइन ने ब्रेक कर दिया था। तो थोड़ी सी क्रूशल कंडीशन हो गई थी, हालांकि बहुत, बहुत प्रॉब्लम वाली कंडीशन नहीं थी, एक नॉर्मल कंडीशन थी। उस ड्रॉप में हमारे लिए बेनिफिट ये हुआ कि जो सेकंड लेवल की बाइंग मैंने आपको प्रीवियस वीडियोस में बताई थी, उस लेवल तक प्राइस चली गई थी। अभी उस लेवल से ऊपर प्राइस देखने को मिल रही है, आपको लाइंस दिख रही होगी। ये जो लाइंस है ये 1.7 यूएसडी के अराउंड में, 1.75, 1.8 यूएसडी के अराउंड वाला लेवल है, जिस लेवल से हमें जैसे ही इसने 4 आवर की क्लोजिंग 1.8 से ऊपर की एक अच्छा मूवमेंट देखने को मिला। तो 1.7 से इस कॉइन ने 10 टू 12% का मूव लिया है। इससे पहले भी जो ड्रॉप देखने को मिला था 1.77 से बाउंस बैक कर लिया था और 2.33 तक ट्राई किया था। तो ये जो लेवल है 2.3 और 1.8, ये इंपॉर्टेंट लेवल है, जिसमें 4 आवर में अगर हम बात करें तो 1.8 एक इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है। उसके बाद एक नॉर्मल रेजिस्टेंस लेवल, ये 4 आवर के चार्ट में, मतलब स्कैल्पिंग के बेसिस पर मैं आपको बता रहा हूँ नॉर्मली 1.8 इंपॉर्टेंट सपोर्ट एरिया है, जिस लेवल को जब तक ये कॉइन मेंटेन करेगा इससे नीचे प्राइस जाने की कोई पॉसिबिलिटी नहीं है। इसके बाद एक नॉर्मल रेजिस्टेंस लेवल जो है वो टू यूएसडी वाला लेवल है, जहां से नॉर्मल रिजेक्शन फेस करने को मिल रहा है। उसको जैसे ही क्रॉस करेगा 2.3 मेजर रेजिस्टेंस लेवल है, जो कि 4 आवर में तो है ही, डेली के अंदर भी इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। तो इन लेवल से जब तक ये कॉइन, मतलब 2.3 से ऊपर जब तक डेली क्लोजिंग देखने को नहीं मिलती है, एटलीस्ट फोर आवर की क्लोजिंग भी हो जाती तो 2.5 तक फ्लक्चुएट कर जाएगा और डेली क्लोजिंग हो जाती है तो 2.7, 2.8 वाले अपने प्रीवियस लेवल्स को ट्राई करेगा। ये देखिए यहाँ पर 2.8, फिर इसके बाद नेक्स्ट रेजिस्टेंस लेवल है 2.3 के बाद, जो कि डेली में इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस लेवल है। आप यहाँ पर ये पूरे जो चार्ट है वो आपको दिख पा रहे होंगे। और एक मेजर जो सपोर्ट लेवल है, जो रेड लाइन आपको दिख रही है, ये 1.35 वाला लेवल है, 1.6 यूएसडी से नीचे वाला लेवल। तो ये सारे लेवल्स है और आपको ध्यान रखना है मार्केट में इमोशनली ट्रेड नहीं करना है। मार्केट टेक्निकली मूव करता है, सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस लेवल के बेसिस पर मूव करता है। कभी-कभी किसी न्यूज़ की वजह से भी मार्केट पर इंपैक्ट देखने को मिलता है। कोई पॉजिटिव न्यूज़ होती है तो बड़ा मूवमेंट देखने को मिल जाता है, ब्रेकआउट पर्टिकुलर किसी कॉइन से रिलेटेड न्यूज़ होती है तो उसमें ब्रेकआउट देखने को मिल जाता है। कोई नेगेटिव न्यूज़ होती है तो हमें ड्रॉप देखने को मिल जाता है। तो ये सारी चीज़ें आपको ध्यान रखनी है, सिर्फ इमोशनली ट्रेड नहीं करना कि नहीं मार्केट यहाँ से तो ऊपर चला जाएगा, हम यहाँ एंट्री ले लेते हैं, या फिर फ्यूचर्स में ट्रेड करना स्टार्ट कर दिया, लॉन्ग पोजीशन ले ली, मार्केट डंप कर रहा है, या शॉर्ट पोजीशन ले ली, मार्केट मूव कर रहा है। तो ये ध्यान रखना है, बहुत अच्छे से, बहुत ध्यान से लर्निंग पर फोकस करके और ट्रेड करना है। आपने पैसा कमाया है या घर का पैसा जो भी है, और कुछ चीज़ें मैंने आपको बताई भी है कि किसी से भी बोरो करके लोन लेके या ब्याज से जो पैसा इस टाइप से कुछ ले लेते हैं, ये गलती बिल्कुल नहीं करनी है। अब इसको डेली के अंदर 1.9 इंपॉर्टेंट सपोर्ट लेवल है, जिससे ऊपर हमें कल की क्लोजिंग देखने को मिली है। तो यहाँ से वापस हमारे चांसेस लग रहे हैं कि ये कॉइन 2.3 तक ट्राई करेगा। अब बात कर लेते हैं एंट्री की सबसे पहले, क्योंकि आप एंट्री के लिए ही यहाँ पर आए होंगे। लेकिन क्या है कि जिन्होंने प्रीवियसली इसको अब बाय किया हुआ है उनके लिए भी टेक्निकल चीज़ें बताना ज़रूरी है, आपके लिए भी टेक्निकल चीज़ें बताना ज़रूरी है। तो अभी भी इसमें पॉसिबिलिटी है क्योंकि बहुत ज़्यादा ये मूव नहीं किया है, और 1.9 वाला जो लेवल है वो एक अच्छा खासा सेफ और बहुत एक स्टेबिलिटी वाला लेवल है, जिस लेवल से इस कॉइन के बाउंस बैक के पूरे चांसेस हैं। बीटीसी की थोड़ी बहुत फ्लक्चुएशन का साथ में ये 1.8 या 1.7 तक भी फ्लक्चुएट कर सकता है, जिसमें आप 1.7 की सेकेंड एंट्री रखेंगे, यानी कि 1.9 आपकी फर्स्ट एंट्री हो जाएगी और सेकेंड एंट्री जो है वो आपकी रहेगी 1.7 की। ये दोनों लेवल्स पर आपको 70-30 के रेशो में बाय लिमिट लगा देनी है। बहुत अच्छे लेवल है, जिनको मैंने प्रीवियस 5-6 दिन पहले भी जो वीडियो शेयर किया था उससे मैं भी यही सेम लेवल बताए थे और वहाँ से इस कॉइन ने हिट करके मूव लिया। इससे पहले 24 ऑफ जनवरी को भी हमने 1.9 और 1.7 की एंट्री बताई थी, जहाँ से इस कॉइन ने 2.3 तक फ्लक्चुएट करके आपको क्विक 20% का प्रॉफिट दिया था। तो ये बहुत अच्छा लेवल है। और यहाँ से टारगेट्स की बात करें तो आपके लिए क्विक टारगेट 2.4 यूएसडी 2.5 रहेगा। 2.4 यूएसडी का फर्स्ट टारगेट रहेगा, जहां पर आपको अपना 60% पार्ट सेल आउट करना। सेकंड टारगेट 2.7 रहेगा, जहां पर बाकी 40% पार्ट सेल आउट करना। इस टाइप से 60-40 के रेशियो में सेल करना है। जो शॉर्ट टर्म वाले हैं, जो थोड़ा वेट कर सकते हैं, 2.93 यूएसडी तक का टारगेट।
रख सकते हैं। जब तक 2.3 से ऊपर डेली क्लोजिंग नहीं होगी तब तक 2.83 यूएसडी को ये कॉइन ट्राई नहीं करेगा। कितना टाइम लगेगा इसका एग्जैक्टली बता पाना पॉसिबल नहीं है, क्योंकि टेक्निकली जिस टाइप से मूव करेगा उस टाइम से ही टाइम लगेगा। और बीटीसी मूव कर रहा है तो बहुत जल्दी हमने इसमें मूवमेंट देखने को मिलेगा। ये चीज़ें इसलिए बता रहा हूँ क्योंकि जिन्होंने ऊपर बाई किया है 2.5, 2.8 या 3 यूएसडी पर जल्दीबाजी में प्रीवियस ब्रेकआउट के बाद, तो उनका रिकवर होने में इतना टाइम लगेगा। उसके लिए इंपॉर्टेंट लेवल 2.3 क्रॉस होना बहुत ज़रूरी है। इसके अलावा मैं आपके लिए एक अमेजिंग exchange इंट्रोड्यूस कर रहा हूँ, BTCC Exchange, जिसमें ट्रेड करने के लिए किसी भी केवाईसी की नीड नहीं है, विड्रॉल डिपॉजिट के लिए केवाईसी नहीं करना पड़ेगा, सिर्फ आप साइन अप करके ही कंप्लीटली ट्रेड और डिपॉजिट विड्रॉल कर सकते हैं। 40% चीपर फी है, cheaper trading फ़ी है अदर एक्सचेंज के कंपैरिजन में। और भी बहुत सारे benifits इसके अंदर है, बहुत सारे कैंपेन वगैरह इसमें रन होते हैं। तो आप अगर हमारी Invite Link से साइन अप करेंगे आपको साइन अप बोनस और डिपॉजिट पर आपको कुछ रिवॉर्ड्स भी मिलेंगे। 100 यूएसडी के डिपॉजिट पर 100 यूएसडी का वाउचर मिलेगा। तो इस टाइप से आप चाहें तो इसमें इसको ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें ट्रेड करना स्टार्ट कर सकते हैं। हमारी Invite Link आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। और इसके अलावा जो भी नए इन्वेस्टर ट्रेडर मार्केट में आए हैं, जिनको ज़्यादा नॉलेज एक्सपीरियंस नहीं है, वो हमारी Premium Membership में ज़रूर इनरोल करें। वहाँ पर आपको proper guidance, proper study share की जाएगी, crypto queries, updated level signal share की जाएंगे और भी बहुत सारे benifits हैं। तो जो भी अपनी क्रिप्टो जर्नी प्रॉफिटेबल स्टार्ट करना चाहते हैं, क्रिप्टो लॉसेस से बचना चाहते हैं, वो इंस्टा पर डीएम करके ज्वाइन कर सकते हैं। इंस्टा की लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन में है। बाकी यहाँ पर बाय और सेल खुद के रिस्क, खुद के रिसर्च के हिसाब से करें। यहाँ पर हम कोई फाइनेंशियल एडवाइस नहीं दे रहे, वीडियो सब एजुकेशन पर्पस से है ताकि आपको ओवरऑल कॉइन से रिलेटेड नॉलेज हो सके। वीडियो अच्छा लगा है लाइक ज़रूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। Thank you.